नमस्कार दोस्तों मैं आज खरोट काउं में आया हूँ और यहां की सुन्दरता और खूल सुरती और यह सामने की पहाड़ियां देख रहे हैं और इस तरफ जो बरफ है सफिसवेद आपको देख रहे होगी और यह दिखाता हूँ आपको यह देखो बरफ यहां स्रीखंड महादे प्रिकट हैं जो इस महिने से या अगले महिने से चालो हो जाएगी यात्रा और आप देखते कितना सुन्दर दर्श है बहुत ही खूबशूरत नजारा और यह सेव एपल का बगीचा है और यह दूर दूर तक आप देख सकते हैं यह उपर हम चोटी के पास ही पहुंच चुके हैं लगभग और यहां बहुत हर कुछ बर पढ़ती है सुन्दरता के मामले में बहुत ही ज़्यादा बहुत ही यह और आगे चलके दिखाते हैं हम आपको यह आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बड़ी बड़ी चट्टाने पहाड़े हैं खूब सुरत बड़ा दिल मोह आले हैं बहुत ही अद्बूच बार बार दिल करेगा आपका आने का और मैं आपको ऐसी ऐसी जगे घुमाएंगे जो आपका दिल भी करेगा बार बार आने का नजारा हो तो ऐसा देखने का दिल और नजारा और एक बार घुमने आएं खरोट गाओं निर्मर से उपर है खरोट यह देख सकते हैं हासीन बादियां और मैं आपको आगे लेकर चलता हूं यहां बड़े-बड़े पत्थर हैं चट्टान है जो इनकी खूब शूरते हैं को बढ़ाता है ओ हो वाव ऐसा लगता है साइधा आप इसी बगीचे के अंदर कहाणियों के अंदर एक अपना घार हो संदासा रहने के लिए सुमसाम सांतियर या ना कोई डिश्टॉप करे ना कुछ और मैं थोड़ा सागे के लिए जंगल की तरफ लेके चलता हूं अब जंगल की तरफ चलते हुए और जंगल के बीच रास्ते से बुजड़ते और यहां कहते हैं कि भालू तैंदू बगारा भी आते हैं कि पर ऐसा दिन में नहीं कभी रात में आ जाते हैं क्योंकि जंगल एरिया है तो हो सकता है कोई भी आ सकता है कि पर आप ऐसा लगेगा जैसे हम जन्नत में आगे एक स्वारक जो बोलते हैं बुलकुसान एकदम जिडियां की चेह चायट जितना आगे जाओगे इतना इमस्त लगेगा व्यूस जितना खतरनाक है कि कि तने उच्छे उच्छे पेड़ है हाइट है कि लंबाई है पेड़ों की यह देखो मैं आगे आगे लेके चलता हूं और दिखाता हूं यहां की खुख सुरते वादियां आप लोग आएं यह मिस्टर जी तुभाई यूटूब चैनल लाइक कमेंट सक्सराइब ना करना भूलें बैल बजाएं ओहों कि यह देख सकते हैं और हलो गाइज और यह आप लोग देख रहे गए कि चारों तरफ आपको यह वीज दिखाएंगे खतरनाख कि अग्यां कि अग्यां कि दिल करता है बार बार यहीं रहने का कि यह आप लोगों की खातिर में यह बिलोग बनाया है कि मैं एक हसीन बादियों में जाओं और आप लोगों को कुछ नया दिखाओं आप देख सकते हैं अब फिलाल इससे उपर आप जाएगी चोटी पर बहुत ही घणा जंगल है और मैं अपनी टीम को लेकर आँगा नेस्ट वीडियों में इसके बाद धन्यवाद धन्यवाद थैंक्यूद् नमस्टे